Hello guys, welcome to this amazing platform top ten classes. Guys, आज की वीडियो में हम आपसे कक्षा दस के बायोलॉजी के पाठ्यक्रम परिचय के बारे में बताने वाले हैं। गाइस, मेरा नाम है सचिन। आज से मैं आप लोगों को क्लास टेंथ का बायोलॉजी का सब्जेक्ट पढ़ाऊंगा। तो गाइस, यहाँ पर मैंने कक्षा दस का पूरा जो जो विज्ञान का संपूर्ण पाठ्यक्रम है इसके बारे में मैंने लिख दिया है। तो गाइज, इसमें से हम आप लोगों को बताएंगे कि कौन सा पोर्शन, कौन सा चैप्टर फिजिक्स का है, कौन सा केमिस्ट्री का है, कौन सा बायोलॉजी का है और इनको पढ़ाने वाले आपके टीचर कौन से हैं, इसके बारे में भी हम लोग बताएंगे। तो गाइज, यहाँ पर जो पहले से लेकर पाँचवें चैप्टर हैं, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा चैप्टर, ये चैप्टर टोटली केमिस्ट्री के हैं, ये चैप्टर केमिस्ट्री के हैं। गाइस, ये जो पहले से लेकर पांचवें चैप्टर हैं, ये चैप्टर केमिस्ट्री के हैं और इसे आप लोगों को पढ़ाएंगे Top Ten Classes के सबसे best teacher Prajwal sir. Prajwal sir. Guys, ये जो पहला से लेकर पांचवा चैप्टर है ये आपके केमिस्ट्री का है और इसे आप लोगों को पढ़ाएंगे Top Ten Classes के टीचर प्रज्वल सर। और यहाँ पर जो छठवां से लेकर नौवां तक है, ये चार चैप्टर ये हैं बायोलॉजी के। ये जो चार चैप्टर हैं ये हैं आपके बायोलॉजी के। फिर इसके पश्चात यहाँ से पंद्रहवां से लेकर सोलहवां तक ये दो चैप्टर जो हैं ये दोनों भी बायोलॉजी के हैं। तो ये चार चैप्टर यहाँ से, दो चैप्टर यहाँ से, ये जो छह चैप्टर हैं ये बायोलॉजी के हैं, इसे मैं पढ़ाऊँगा। जो छह चैप्टर हैं बायोलॉजी के इसे मैं पढ़ाऊंगा। मेरा नाम है सचिन। और इसके पश्चात जो यहाँ से दसवें दसवें से लेकर चौदहवें तक हैं, दसवें से लेकर चौदहवें तक पांच चैप्टर ये आपके फिजिक्स के हैं, ये आपके फिजिक्स के हैं। इसे आप लोगों को पढ़ाएंगे अनिकेत सर, इसे आपको पढ़ाएंगे अनिकेत सर। चूँकि गाइज आप लोग इनका वीडियो देखे ही होंगे, कितना बढ़िया ये पढ़ाते हैं, समझाते हैं, आप लोग इनके बारे में जानते होंगे। तो जो इसमें केमिस्ट्री पढ़ा रहे हैं वो आपको पढ़ा रहे हैं प्रज्वल सर, बायोलॉजी मैं पढ़ा रहा हूँ और जो फिजिक्स है वो आपको अनिकेत सर पढ़ाएंगे। तो गाइस, अब ये तो हो गया आपके पूरे पाठ्यक्रम में कौन सा फिजिक्स है, कौन सा केमिस्ट्री है, कौन सा बायोलॉजी है। तो यहाँ पर गाइस मैंने लिखा है जीव विज्ञान पाठ्यक्रम परिचय। तो मैं आपको इसमें जीव विज्ञान में क्या-क्या हम लोगों को पढ़ना है, कौन-कौन से चैप्टर हैं, इसके बारे में हम लोग देखते हैं। तो गाइस इसमें हम लोगों का है पहला चैप्टर जैव प्रक्रम।
विज्ञान के दृष्टि से छठवां चैप्टर है, बायोलॉजी की दृष्टि से पहला चैप्टर है। तो इसमें जो पहला चैप्टर है जैव प्रक्रम। जैव प्रक्रम क्या होता है? वे प्रक्रम जो जीवों में अनुरक्षण का कार्य करते हैं, वे प्रक्रम जो जीवों में अनुरक्षण का कार्य करते हैं उसे हम लोग जैव प्रक्रम कहते हैं। अब जैव प्रक्रम में क्या आता है, अनुरक्षण का मतलब क्या होता है? अनुरक्षण का मतलब होता है कोई भी जीव है वह जीवित रहना है, जीवित रहना है, उसे जीवित रहना है तो वह कौन-कौन से प्रक्रम को अपनाएगा। वह पोषण को अपनाएगा, पाचन को अपनाएगा, श्वसन को अपनाएगा, उत्सर्जन को अपनाएगा और उसके साथ-साथ अपनी जनसंख्या की वृद्धि के लिए वह जनन तंत्र को भी अपनाएगा। तो गाइज हम लोग इसमें जो हम लोगों का जैव प्रक्रम है इसमें हम लोग पाचन तंत्र, पाचन तंत्र, श्वसन तंत्र, श्वसन तंत्र, उत्सर्जन तंत्र, परिसंचरण तंत्र व जनन तंत्र व पोषण के बारे में भी पढ़ेंगे, पोषण के बारे में भी पढ़ेंगे। गाइज ये जो इतने पोर्शन है, इतने भाग हैं, यह हम लोगों के जैव प्रक्रम में आएंगे। जैव प्रक्रम में हम लोग पाचन तंत्र, श्वसन तंत्र, उत्सर्जन तंत्र, परिसंचरण तंत्र, इसके पश्चात जनन तंत्र व पोषण। गाइज पोषण किसी भी जीव को, या जीव हो या जंतु हो, कोई भी पादप हो, पोषण उसके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, क्योंकि वह पोषण पाएगा तभी तो वृद्धि व विकास करेगा और जनन तंत्र के द्वारा वह अपनी संख्या में वृद्धि करेगा। ऐसा तो है नहीं कि केवल एक ही पीढ़ी में उसे रहना, अगर उसे अपने जनरेशन को आगे लेके जाना है तो उसे जनन तंत्र का सहारा लेना ही पड़ेगा। इसके पश्चात गाइस वह पाचन तंत्र, जो वह खाता पीता है उसमें उपापचयी क्रियाओं के द्वारा जो पचता है उससे एनर्जी मिलती है, उसे तो पाचन तंत्र के द्वारा ही एनर्जी मिलेगा। श्वसन तंत्र, उसमें ऑक्सीजन की आपूर्ति के लिए कार्बन डाइऑक्साइड के बाहर निष्कासित करने के लिए प्रक्रम को अपनाना पड़ेगा, जिसे हम लोग श्वसन तंत्र के नाम से जानते हैं। उत्सर्जन तंत्र, जैसे गाइस मानव में उत्सर्जन तंत्र के द्वारा जो हम लोग खाते पीते हैं उसमें जो हम लोगों का मूत्र निष्कासित होता है, यूरिया तथा विभिन्न प्रकार के कार्बनिक पदार्थ जो हमारे लिए, जो हमारे लिए अच्छे नहीं होते हैं, उसे हम लोग उत्सर्जन तंत्र के द्वारा बाहर निष्कासित कर देंगे। और गाइस परिसंचरण तंत्र, परिसंचरण तंत्र में हमारा जो अंग है, परिसंचरण तंत्र का सबसे मुख्य भाग हृदय होता है, क्योंकि हृदय ही हमारे शरीर में पूरे रक्त की पूर्ति करता है।
एक दिन में 180 लीटर खून का ये पंप करता है जो हमारा हृदय है। तो हृदय के बारे में हम लोग इसमें पढ़ेंगे। तो गाइस जैव प्रक्रम में हमारे इतने भाग आएंगे। फिर इसके पश्चात गाइस हम लोगों का जो दूसरा चैप्टर है वह है नियंत्रण एवं समन्वय। नियंत्रण एवं समन्वय में हम लोग तंत्रिका तंत्र के बारे में पढ़ेंगे। जैसे हम लोग कहीं पर जा रहे हैं, अगर वहाँ पर थोड़ा सा गर्म है, अगर हम लोगों का पैर पड़ जाए तो हम लोग एकाएक हटा लेते हैं, तो इसमें हम लोगों का तंत्रिका तंत्र कार्य करता है। इसके साथ साथ हम लोग इसमें जैसे छुई मुई का पौधा आप लोग जानते होंगे, अगर हम लोग उसे टच करते हैं तो वह मुरझा जाता है, वह बाहरी संवेदनाओं को पाते ही मुरझा जाता है। वह क्यों मुरझाता है, उसके क्या कारण है, हम लोग इसमें भी पढ़ेंगे। या हम लोग पढ़ेंगे नियंत्रण एवं समन्वय। और जो गाइस फिर इसके पश्चात हम लोगों का जो नेक्स्ट टॉपिक है वह है जीव जनन कैसे करते हैं। जैसे जीव जनन कैसे करते हैं मतलब उसमें हम लोग नर जननांग, मादा जननांग तथा लैंगिक जनन, अलैंगिक जनन, इन सब के बारे में पढ़ेंगे। लैंगिक जनन, अलैंगिक जनन, नर जनन तंत्र, मादा जनन तंत्र तथा जो बाह्य कारक होते हैं, जैसे कुछ जीव होते हैं जो बाह्य माध्यम में अपने, अपने कुछ भाग को छोड़कर निषेचन की क्रिया करते हैं, जैसे जल में करते हैं, कहीं पर घास फूस में रहते हैं वो करते हैं। इसमें हम लोग जीव जनन कैसे करते हैं इसमें हम लोग पढ़ेंगे। तथा इसमें जो हमारे ग्रेगर जॉन मेंडल हैं, इन्होंने जो मटर के पौधे पर सात साल तक अपना प्रयोग करके नियम को प्रतिपादित किए थे, इसमें भी हम लोग जीव जनन कैसे करते हैं इसमें भी मेंडल के नियम को पढ़ेंगे। पृथक्करण के नियम, प्रभाविता के नियम, स्वतंत्र अभ्यूहन का नियम, दो जीनों की वंशागति का नियम, इन सबको भी हम लोग इसमें पढ़ेंगे। फिर इसके पश्चात हम लोग इसमें जीन के बारे में पढ़ेंगे। जीन वह कारक होता है जो माता-पिता के लक्षण को संतति में लेकर जाता है, जीन के बारे में भी पढ़ेंगे। डीएनए के बारे में भी पढ़ेंगे, डीएनए की संरचना के बारे में भी पढ़ेंगे। यह सब जो हमारे टॉपिक आते हैं वह सब जीव जनन कैसे करते हैं इसमें आते हैं। फिर इसके पश्चात गाइज हम लोगों का जो इसमें पंद्रहवां चैप्टर है और बायोलॉजी की दृष्टि से पांचवा चैप्टर है वह है हमारा पर्यावरण। गाइस पर्यावरण क्या होता है? हमारे पृथ्वी के चारों तरफ घिरे हुए आवरण को हम लोग पर्यावरण कहते हैं। पर्यावरण वह होता है जिसमें हम लोग रहते हैं, जीव जंतु रहते हैं, पेड़ पौधे रहते हैं, जंगली जानवर रहते हैं, वे खाद्य पूर्ति अपना करते हैं, पेड़ों से अपने खाद्य को प्राप्त करते हैं, भोजन को प्राप्त करते हैं, और वे जो पेड़ पौधे होते हैं सब पर्यावरण में ही उपस्थित होते हैं। तो इन सब भागों को हम लोग इसमें पढ़ेंगे हमारा पर्यावरण। तथा हमारे पर्यावरण में जल आता है, वायु आता है, इसके पश्चात पेड़ पौधों की जो कटाई हो रही है उसे हम लोगों को रोकथाम के बारे में पढ़ेंगे। जो जल प्रदूषण है उसे रोकने के लिए पढ़ेंगे तथा जो जल का बचाव है उस, उस जल का बचाव करने के लिए तथा जल को स्वच्छ रखने के लिए भी उसमें हम लोग पढ़ेंगे। यह सब हमारे पर्यावरण में आएगा, क्योंकि पर्यावरण जिसमें हम लोग रहते हैं, निवास करते हैं, खेलते हैं, खाते हैं, दौड़ते हैं, रहते हैं, वह तो हमारा पर्यावरण ही है। पर्यावरण में एक से अनेक प्रकार के जीव जंतु रहते हैं, वे अपना उसमें निवास करते हैं, पोषण प्रदान करते हैं, वृद्धि और विकास करते हैं। तो यह सब जो पोर्शन है यह हम लोग हमारा पर्यावरण में पढ़ेंगे। फिर इसके पश्चात गाइस जो हमारा अंतिम चैप्टर है सोलहवां बायोलॉजी से छठवां चैप्टर है प्राकृतिक संसाधनों का संपोषित प्रबंधन। गाइस संसाधन क्या होते हैं? मानव के आवश्यकता की पूर्ति करने वाले भाग, मानव के आवश्यकताओं की पूर्ति करने वाले जो तंत्र होते हैं या जो संसाधन होते हैं या जो किसी प्रकार के यंत्र होते हैं, उसे हम लोग संसाधन कहते हैं। संसाधन मानव की पूर्ति करने वाले भागों को या तंत्रों को हम लोग संसाधन कहते हैं। अब गाइज आजकल के संसाधन बहुत अधिक हो रहे हैं, बहुत अधिक एडवांस भी हो रहे हैं, तो इसमें हम लोग प्राकृतिक संसाधन, जैसे प्राकृतिक संसाधन हो गया जल, जल के बचाव के बारे में पढ़ेंगे। और जो हमारे मृदा से कोयला निकल रहा है, पेट्रोलियम निकल रहा है, कोयला, पेट्रोलियम और पेट्रोलियम जो निकल रहा है उसका हम लोग सफाई करके हम लोग यंत्रों में प्रयोग करते हैं, गाड़ियों में, वाहनों में, हवाई जहाज़ों में प्रयोग करते हैं, उसके बारे में भी हम लोग इसमें पढ़ेंगे। प्राकृतिक संसाधन जो हमें नेचर से मिले, ना कि कृत्रिम संसाधन। कृत्रिम संसाधन हम लोगों को मानव निर्मित मिलेगा, ये नेचर है। प्राकृतिक संसाधन, इसमें हम लोगों को नेचुरल चीज़ें मिलेंगी। फिर इसके पश्चात संसाधन की आवश्यकता क्यों है? आज प्राकृतिक संसाधन की बजाय जो कृत्रिम संसाधन है उनका अत्यधिक उपयोग किया जा रहा है। तो इसमें हम लोग प्राकृतिक संसाधन का संपोषित प्रबंधन, जैसे प्राकृतिक संसाधन में हमारे वृक्ष भी आ जाते हैं। आजकल लोग जनसंख्या बढ़ रही है, स्थान कम होने के कारण लोग जंगलों की कटाई करते जा रहे हैं, जिसके कारण जो हमारे ऑक्सीजन है, ऑक्सीजन की कमी हो रही है, तथा जिसके और जो ग्रामीण क्षेत्रों में बरसात का जो अभाव भी देखा जा रहा है। तो इसमें हम लोग इन सब पोर्शन को पढ़ेंगे। तो गाइस यह हो गया हम लोगों का पूरा कक्षा दस का जीव विज्ञान का पाठ्यक्रम का परिचय। और इसमें आपको chemistry Prajjwal sir, physics Aniket Pathak sir और बायोलॉजी मैं पढ़ाऊंगा। तो गाइस बस आज का वीडियो यहीं तक। I hope अगर वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हो, वीडियो आपको अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए। फिर मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।